Mohammad Rafi ने Sanjay Gandhi को बहुत समझाने की कोशिश की, उन्हें बहुत मनाने की कोशिश की, उनसे बार-बार रिक्वेस्ट की, रहम की भीख मांगी। वैसे तो Mohammad Rafi 31 जुलाई सन 1980 को इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, मगर उनके लाखों फैंस और उनके लाखों दीवाने आज भी इस दुनिया में मौजूद हैं। Mohammad Rafi की ज़िंदगी से जुड़े बहुत सारे किस्से मशहूर हैं। आज मैं आपको Mohammad Rafi की ज़िंदगी से जुड़ा एक ऐसा अनसुना किस्सा सुनाऊंगा जिसके बारे में शायद आपको ना मालूम हो। जब Mohammad Rafi ने Sanjay Gandhi से मांगी थी रहम की भीख। आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, Mohammad Rafi ने Sanjay Gandhi से मांगी थी रहम की भीख? समझ नहीं आया। आपको सब समझ में आ जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। मेरा नाम है शरद, आप देख रहे हैं दी Bollywood Boy. ये किस्सा तब का है जब 25 जून सन 1975 को तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने पूरे देश में इमरजेंसी लागू कर दी थी। इमरजेंसी के दौरान किस तरीके से विपक्षी नेताओं और अपने विरोधियों पर सरकार ने जुल्म किए, ज्यादतियां की, उसकी कहानियां तो आपको मालूम ही होंगी। इमरजेंसी के दौरान इंदिरा गांधी सरकार ने अपना एक 20 सूत्री कार्यक्रम बनाया था। 20 सूत्री कार्यक्रम। 20 सूत्री कार्यक्रम के बारे में आपको मालूम ही होगा। अगर ना मालूम हो तो आप गूगल पे पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर 20 सूत्री कार्यक्रम के बारे में नहीं बताने वाला हूँ। अगर मैं 20 सूत्री कार्यक्रम के बारे में बताने लगूंगा तो आज जो किस्सा मैं आपको यहाँ सुनाने के लिए बैठा हूँ वो किस्सा बहुत लंबा खींच जाएगा और मैं उसे लंबा खींचना नहीं चाहता, क्योंकि आजकल वक्त किसी के पास ज़्यादा होता नहीं। तो चलिए लौटते हैं किस्से पर। सरकार ने अपना ये जो 20 सूत्रीय कार्यक्रम बनाया था वो इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार करना चाहती थी, ताकि इन 20 सूत्रीय कार्यक्रमों के जरिए पब्लिक में इमरजेंसी के लिए एक पॉजिटिव वेव क्रिएट हो, नेगेटिव वेव ना क्रिएट हो, एक पॉजिटिव माहौल बने, नेगेटिव माहौल ना बने। इंदिरा गांधी ने इसकी जिम्मेदारी दी तत्कालीन information and broadcasting minister VC Shukla यानी विद्याचरण शुक्ला को। विद्याचरण शुक्ला ने अपने ऑफिसर्स की एक मीटिंग बुलाई कि ऐसा क्या किया जाए कि इन 20 सूत्रीय कार्यक्रमों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार हो सके। उस मीटिंग में तय हुआ कि इन 20 सूत्रीय कार्यक्रमों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार करने के लिए इन 20 सूत्रीय कार्यक्रमों को एक गाने में ढाला जाए, यानी इन 20 सूत्रीय कार्यक्रमों का एक गाना बनवाया जाए और इसे Bollywood के किसी बड़े मशहूर सिंगर से गवाया जाए। क्योंकि Bollywood के गाने लोगों में बहुत मशहूर हो जाते हैं, इसी वजह से अगर इस गाने को कोई Bollywood का बड़ा और मशहूर सिंगर गाएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस गाने को सुनेंगे और इस गाने के ज़रिए सरकार के 20 सूत्रीय कार्यक्रमों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार हो जाएगा। विद्याचरण शुक्ला को यह आइडिया बहुत पसंद आया। मीटिंग में यह भी तय हुआ कि यह गाना किशोर कुमार से गवाया जाए। किशोर कुमार से, क्योंकि किशोर कुमार बहुत बड़े और मशहूर सिंगर थे, पब्लिक में बहुत पॉपुलर भी थे। अगर किशोर कुमार इस गाने को गाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस गाने को सुनेंगे।
मंत्रालय के जॉइंट सेक्रेटरी सीबी जैन ने किशोर कुमार को फोन लगाया और फोन पर किशोर कुमार को सारी बात बताई और किशोर कुमार से कहा कि सरकार आपसे ये अपेक्षा रखती है कि आप सरकार का सहयोग करेंगे और ये गाना गाएंगे। लेकिन किशोर कुमार ने ये गाना गाने से इनकार कर दिया। किशोर कुमार ने कह दिया कि उनकी तबीयत खराब है, इसलिए वो गाना नहीं गा सकते। सेहत से जुड़े कारण बताते हुए किशोर कुमार ने यह गाना गाने से मना कर दिया। सीबी जैन को किशोर कुमार की बात बहुत बुरी लगी। सीबी जैन को लगा कि किशोर कुमार झूठ बोल रहे हैं, किशोर कुमार नाटक कर रहे हैं, वो ये गाना नहीं गाना चाहते, इसी वजह से बहाना बना रहे हैं। सीबी जैन ने ये बात अपने अफा ऑफिसर यानी कि मंत्रालय के सेक्रेटरी एच एम एस बर्नी को बताई। एच एम एस बर्नी ने ये बात मिनिस्टर वीसी शुक्ला को बताई। वीसी शुक्ला किशोर कुमार पर गुस्से से उबल पड़े। किशोर कुमार की इतनी हिम्मत, वो सरकार को मना करेंगे। किशोर कुमार के खिलाफ वीसी शुक्ला कोई कदम उठाने की सोच ही रहे थे कि अचानक उन्होंने सोचा कि पहले Sanjay Gandhi से इस बारे में राय ले ली जाए। क्योंकि सब जानते हैं वीसी शुक्ला Sanjay Gandhi के पक्के पपट थे, वो Sanjay Gandhi की पूंछ हुआ करते थे, Sanjay Gandhi से पूछे बिना वो खाना तक नहीं खाते थे। वीसी शुक्ला ने इस बारे में Sanjay Gandhi से बात की और फिर Sanjay Gandhi के कहने पर किशोर कुमार के गानों पर पूरी तरह से बैन लगा दिया गया। रेडियो पर किशोर कुमार का कोई गाना नहीं बज सकता था क्योंकि किशोर कुमार के गानों पर बैन लगा हुआ था। जिन फिल्मों में किशोर कुमार ने एक्टिंग की थी उन फिल्मों को ना ही टीवी पर दिखाया जा सकता था, ना ही सिनेमा घरों में दिखाया जा सकता था। यहाँ तक कि किशोर कुमार के गानों की ग्रामोफोन कैसेट्स की बिक्री पर भी रोक लगा दी गई। किशोर कुमार कोई भी नया गाना नहीं गा सकते थे क्योंकि उनके गानों पर बैन लगा हुआ था। किशोर कुमार के खिलाफ Sanjay Gandhi ने इतना कड़ा कदम इसलिए भी उठाया था क्योंकि Sanjay Gandhi पूरे Bollywood फ्रेटर्निटी को यह मैसेज देना चाहते थे कि अगर सरकार के खिलाफ कुछ किया तो यही हशर होगा, सरकार की मर्जी के खिलाफ कुछ किया तो यही हाल होगा। पूरी Bollywood फ्रेटर्निटी किशोर कुमार के खिलाफ हुई इस नाइंसाफी को, किशोर कुमार पर हुए इस जुल्म को सिर्फ चुपचाप देखती रही। ये जुल्म ही तो था। किशोर कुमार अगर उस गाने को नहीं गाना चाहते थे तो आप उनके साथ जबरदस्ती कैसे कर सकते हैं? किशोर कुमार ने अगर वो गाना गाने से इनकार कर दिया तो मतलब आप उन्हें इस बात की सजा देंगे? ये तो सरासर नाइंसाफी है, ये तो सरेआम जुल्म है। और ये जुल्म किशोर कुमार के पक्के दोस्त Mohammad Rafi से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। Mohammad Rafi किशोर कुमार के लिए कुछ करना चाहते थे, किशोर कुमार पर लगा ये बैन किसी तरह से हटवाना चाहते थे, मगर ये बैन हटवाने के लिए वो क्या कर सकते थे? Mohammad Rafi ने इसके लिए सबसे पहले किशोर कुमार से मिलकर उनसे बात की, उनसे सारा मामला समझा। किशोर कुमार की सारी बात समझने के बाद Mohammad Rafi ने तय किया कि वो Sanjay Gandhi से मिलेंगे। Sanjay Gandhi से मिलकर वो उनके सामने किशोर कुमार की वकालत करेंगे, किशोर कुमार पर लगा बैन हटवाने की कोशिश करेंगे। Mohammad Rafi ने Sanjay Gandhi से मुलाकात की। Mohammad Rafi ने Sanjay Gandhi को बहुत समझाने की कोशिश की, उन्हें बहुत मनाने की कोशिश की, उनसे बार बार रिक्वेस्ट की, रहम की भीख मांगी Mohammad Rafi ने Sanjay Gandhi से किशोर कुमार के लिए। मगर Sanjay Gandhi Sanjay Gandhi ने Mohammad Rafi की एक न सुनी। Sanjay Gandhi अपने गुस्से के आगे किसी की नहीं सुनते थे। Sanjay Gandhi ने Mohammad Rafi से साफ शब्दों में कह दिया कि आपके दोस्त किशोर कुमार ने सरकार से पंगा लिया है और उन्हें इसकी सख्त सजा भुगतनी होगी। किशोर कुमार पर लगा बैन नहीं हटेगा। कहा जाता है कि जब Mohammad Rafi ने इसके बाद भी Sanjay Gandhi को समझाने की कोशिश की तो Sanjay Gandhi ने Mohammad Rafi को धमकी दी। Sanjay Gandhi ने कड़े स्वर में Mohammad Rafi से कहा कि अगर आपने मुझे समझाने की ज़्यादा कोशिश की तो मैं किशोर कुमार के जैसा बैन आप पर भी लगा सकता हूँ, इसलिए आप मुझे समझाने की कोशिश मत कीजिए। अब Mohammad Rafi क्या कर सकते थे? Mohammad Rafi के Sanjay Gandhi को लाख समझाने के बावजूद, उन्हें बार बार मनाने के बावजूद, उनसे बार बार रिक्वेस्ट करने के बावजूद, रहम की भीख मांगने तक के बावजूद Sanjay Gandhi ने किशोर कुमार पर लगा बैन नहीं हटाया। Mohammad Rafi असफल हो गए। किशोर कुमार पर से ये बैन तभी हटा जब इमरजेंसी हटी। भले ही Mohammad Rafi किशोर कुमार पर लगा ये बैन हटवाने में नाकामयाब रहे, असफल रहे, मगर इस घटना से Mohammad Rafi ने किशोर कुमार के दिल में अपनी एक अलग ही जगह बना ली। जब पूरा Bollywood किशोर कुमार पर हुई ज्यादती पर चुप बैठा था, खामोश बैठा था, तब वो Mohammad Rafi ही थे जिन्होंने किशोर कुमार के लिए अपनी आवाज़ उठाई, अपनी आवाज़ बुलंद की। इसीलिए इस घटना के बाद किशोर कुमार के दिल में Mohammad Rafi के लिए इज्जत और बढ़ गई, सम्मान और बढ़ गया, एक अलग ही जगह बन गई किशोर कुमार के दिल में Mohammad Rafi के लिए। तभी तो कहा जाता है कि जब 31 जुलाई सन 1980 को Mohammad Rafi इस दुनिया से रुखसत हुए, तब उनके पैरों के पास बैठकर किशोर कुमार घंटों तक Mohammad Rafi के लिए रोते रहे। खैर, ऐसे थे Mohammad Rafi. उनसे अपने दोस्त के लिए जो हो सकता था उन्होंने किया। Mohammad Rafi किशोर कुमार पर लगा बैन हटवाने के लिए जो कर सकते थे उन्होंने किया। उम्मीद करता हूँ Mohammad Rafi से जुड़ा हुआ ये किस्सा सुनकर आपको अच्छा लगा होगा, उनसे जुड़ा ये किस्सा आपको पसंद आया होगा। अगर किस्सा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आगे जब भी कभी Bollywood के किस्से सुनने का मन हो तो the Bollywood boy पर ज़रूर आइए।